Hi there, welcome back. आज मैं आपको एक मैजिक दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे एक भी बैकग्राउंड में रनिंग एप्लीकेशंस आपको शो नहीं हो रही हैं, ठीक है ना। लेकिन मैं जैसे ही एक फाइल को ओपन करूँगा मेरे मल्टीपल Tabs एक साथ ओपन होंगे। जैसे देखिए ये क्रोम है, मैं इस क्रोम को ओपन नहीं करूँगा। मैंने एक फाइल बनाई हुई है यहाँ पे, एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो कि डॉट बी ए टी फाइल में है, डॉट बी ए टी टाइप में है। मैं इसे ओपन करूँगा तो मल्टीपल Tabs एक साथ ओपन हो जाएँगे। मैंने जैसे ही इसे ओपन किया, देखिए मतलब मैंने यहाँ पे दो टैब सेव करके रखे थे, एक अपना यूट्यूब देखिए ओपन हो गया और एक अपना सेल डॉक्यूमेंट ओपन हो गया। लेकिन अगर मैं वही गूगल क्रोम को ओपन करूँ तो किस टाइप का इंटरफेस आपको दिखेगा देखने के लिए, वो इस टाइप का, क्योंकि मेरे मल्टीपल अकाउंट्स हैं। तो यहाँ पे आपको इस टाइप का देखने के लिए मिलेगा। चलिए आपको मैं बताता हूँ कि ये तरीके का मैजिक मैंने कैसे किया है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक न्यू टेक्स्ट फाइल, एक न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्रिएट करना होगा। सिंपली आपको राइट क्लिक करना है अपने लैपटॉप में एंड यहाँ पे आपको जाना है टेक्स्ट डॉक्यूमेंट। यहाँ पे आपको दिख जाएगा टेक्स्ट डॉक्यूमेंट। इसमें जाने के बाद इसको डबल टैप कीजिए, ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है at the rate echo O double F, at the rate echo off लिखना है यहाँ पे। सॉरी, यहाँ पे एट द रेट नहीं आ पाया है, ये आ गया at the rate echo off यहाँ पे लिखना है आपको। फिर आपको क्या करना है, दो बार एंटर देना है। दो बार आप जब आपने एंटर दिया तो यहाँ पे आपको जो भी Tabs को ओपन करना है उसकी लिंक यहाँ पे आपको कॉपी करनी है। फॉर एग्जाम्पल मेरा एक ये वाला टैब है, ठीक है ना, तो मैंने इसको क्या किया, कंट्रोल सी किया। कंट्रोल सी करने के बाद मैं यहाँ पे गया अपने टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में, यहाँ पे मैंने इसको किया कंट्रोल वी। फॉर एग्जाम्पल मुझे यूट्यूब को भी करना है तो मैं यूट्यूब को क्या किया, यहाँ से कंट्रोल प्लस सी किया और कंट्रोल प्लस सी करने के बाद मैं डायरेक्टली यहाँ पे गया नोट पैड में, मैं जस्ट दो बार टैप किया और या फिर आप एक बार भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे स्पेस देना जरूरी है, और कंट्रोल वी किया मैंने। मान लीजिए मुझे यही दो करने हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक और कर लेता हूँ। एक और करने के लिए मैं यहाँ पे गूगल ओपन करता हूँ। गूगल ओपन करने के लिए मैं यहाँ पे कुछ भी सर्च कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ chat G P T. Okay, chat G P T जो कि बहुत फेमस है, मैं यहाँ पे चैट जीपीटी ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए चैट जीपीटी अपना ओपन हो चुका है। यहाँ पे मैं क्या करूँ, इसकी लिंक भी जस्ट मैं क्या करूँ, कंट्रोल सी करूँगा और यहाँ से मैं जाऊँगा नीचे और यहाँ से मैं करूँगा कंट्रोल वी, दो बार दिया कंट्रोल वी। ये हो चुका है। इस इन तीनों की लिंक कॉपी हो चुकी है। मतलब आपको क्या करना है, इन तीनों के नीचे आपको क्या करना देना, स्टार्ट लिख देना, S T A R T. नीचे चले आना है आपको, फिर आपको लिख देना है क्या, एस टी ए आर टी। फिर आपको नीचे चले जाना है, फिर आपको क्या लिख देना है, S T A R T. Space दे दीजिए, स्पेस दे दीजिए सबके बीच में, स्टार्ट में स्पेस दे दीजिए, स्पेस दे दीजिए, और फिर एक बार स्पेस दे दीजिए। ये हमने कर दिया स्टार्ट स्टार्ट स्टार्ट, हमारे पास तीन हो चुके हैं। अब इसको आपको सेव करना है। फाइल में जाइए, सेव एज पे जाइए। आपको यहाँ पे मेन गेम होता है, यहाँ पे आपको क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे कर दिया Chrome, C H R O M E Chrome, और डॉट लिखना है dot B A T, dot B A T लगाना है। और यहाँ पे आपको कहाँ पे सेव करना है, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको डेस्कटॉप में ही सेव कर दिया, तो डेस्कटॉप में गया मैं, मैं यहाँ से कर दिया इसको सेव, सेव हो गया ये। अब यहाँ पे आप देखिएगा, इसको मैंने मिनिमाइज किया, इसको मैंने क्लोज कर दिया। अब देखिए मेरा जो बैकग्राउंड में है कोई भी रनिंग एप्लीकेशंस नहीं। फॉर एग्जांपल ये जो वाला जो रनिंग है इसको भी क्लोज कर देता हूँ, ये मैंने क्लोज कर दिया, ठीक है ना। मैंने इसको यहाँ से डिलीट कर दिया, हटा दिया मैंने इसको यहाँ से। देखिए बैकग्राउंड में कोई भी रनिंग एप्लीकेशंस ओपन नहीं है। अब देखिए मैं जिसको जैसे ही ओपन करूंगा ये क्रोम वाले को, तो मेरे तीन टैब्स इकट्ठा ओपन हो जाएंगे। कौन कौन से, जो कि ये यूट्यूब, सेलियो डॉक्यूमेंट और थर्ड अपना चैट जीपीटी। देखिएगा मैं जैसे इसको ओपन करूंगा, देखिए मैंने ओपन किया और ये अपने तीन टैब ऑटोमेटिकली लोड होने लग गए, यूट्यूब, इंट्रोड्यूसिंग चैट जीपीटी और यहाँ पे देखिए आपका सेलियो डॉक्यूमेंट। ये देखिए सेलियो डॉक्यूमेंट, ये आपका चैट जीपीटी, ये आपका यूट्यूब। और अगर आप सिंपली अगर आप क्रोम ओपन करेंगे तो मेरा कुछ इस टाइप का इंटरफेस आता है। ये देखिए मेरे चार चार अकाउंट बने हुए हैं, तो मेरे चार चार अकाउंट मुझे इंटरफेस आता है। आप जिस अकाउंट में लॉगिन होना चाहते हैं आप उस अकाउंट में लॉगिन हो सकते हैं। तो ये थी सिंपली आप एक बार में अपने सारे टैब्स को, जो जिस भी टैब्स में आप वर्क करते हैं, एक बार में सारे टैब्स को आप ओपन कर सकते हैं। Thank you so much.